Hello friends, welcome to PS corner. और नए ज़िले बनने की जो हम जीके पढ़ रहे हैं, नए ज़िलों की, नए ज़िलों का भूगोल पढ़ रहे हैं, उसी क्रम में आज मैं एक और वीडियो लेकर आई हूँ। इस वीडियो में हम जो मुख्य मुख्य नदियों में परिवर्तन हमें जो दिखाई दे रहे हैं या हो गए हैं या जिन्हें हम ट्रेस कर सकते हैं, उनकी चर्चा करेंगे। हालांकि नदियों से हम ये मान के चल रहे हैं कि फ़िलहाल दो तीन महीने तो एग्ज़ाम में क्वेश्चन नहीं आएंगे नए ज़िलों के हिसाब से, फिर भी कुछ एक जो बेसिक नदियों में परिवर्तन हुए हैं, जो हमारी बड़ी नदियां हैं जैसे लूनी हो गई या बनास हो गई, या हम बात करें बिना नदियों वाले ज़िले हो गए, तो इस तरह के जो छोटी छोटी तीन चार पॉइंट्स मुझे मिले हैं वो इस वीडियो में लेकर आई हूँ। तो शुरू करते हैं। सबसे पहली बात करते हैं लूनी नदी की। लूनी नदी हमें पता है अजमेर से निकलती है और अजमेर से निकलकर नागौर और पहले की अगर हम बात करें तो जोधपुर, पाली, जालौर और बाड़मेर में ये नदी बहती थी। लेकिन अभी हम बात करें तो ये पाली और जालौर में ये नदी अब नहीं बहेगी, अजमेर से निकलेगी, नागौर में बहेगी। और क्योंकि जैतारण जो पाली का हिस्सा था वो ब्यावर में चला गया है, तो अभी ब्यावर में बहती हुई जोधपुर और फिर बाड़मेर और अब जालौर की जगह सांचौर में ये नदी बहेगी। तो लूनी नदी जो है इसमें से पाली और बाड़मेर जिला बाहर हो, पाली और जालौर जिला बाहर हो जाएगा और इसकी जगह ब्यावर और सांचौर जिला ऐड हो जाएंगे। तो इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी, उम्मीद करती हूँ। बीच में बालोतरा भी ऐड हो जाएगा इसमें। तो लूनी नदी के ट्रैक में अब सात जिले हो जाएंगे, दो जिले बाहर और तीन जिले अंदर। तीन जिले जो अंदर हो रहे हैं ब्यावर, बालोतरा और सांचौर हैं, और दो जिले जो बाहर हो रहे हैं वो हैं पाली और जालौर। तो ये है लूनी नदी के में चेंज। अग, अगली नदी जिसकी हम बात कर रहे हैं वो है बनास। बनास नदी हमें पता है राजसमंद से निकलती है और राजसमंद से निकलकर ये नदी जो है भीलवाड़ा और अजमेर, टोंक, सवाई माधोपुर में जाके जो है चंबल नदी से मिल जाती है। अब ये नदी जो है केकड़ी में भी बहेगी, तो ध्यान रखना है केकड़ी जिला जो है लूनी नदी के ट्रैक में अब शामिल हो जाएगा। तो बनास नदी में भी केकड़ी जिला ऐड हो रहा है, एक नया जिला, सात जिले हो गए। और हम बात करें लूनी नदी, तो लूनी नदी में भी ब्यावर, बालोतरा और सांचौर जिले ऐड हो रहे हैं, सात जिले हो गए। अगली जो नदी है हम बात कर रहे थे कांतली नदी। कांतली नदी हमें पता है सीकर से निकलती है खंडेला की पहाड़ियों से, और अब ये नदी जो है सीकर झुंझुनू के अलावा नीम का थाना में भी बहेगी। तो इसका जो ट्रैक है वो सीकर झुंझुनू नीम का थाना हो जाएगा। और जो हम पढ़ते हैं कि कांतली नदी के किनारे पर गणेश्वर सभ्यता स्थित है, पहले हम पढ़ते थे सीकर में स्थित है, तो गणेश्वर सभ्यता अब जो है नीम का थाना में स्थित मानी जाएगी। नीम का थाना जो जिला बन गया है गणेश्वर सभ्यता कांतली नदी के किनारे पर नीम के थाने में। तो कांतली नदी का जो प्रवाह क्षेत्र है सीकर, झुंझुनू और नीम का थाना हो जाएगा। एक हम पढ़ते हैं कि बिना नदियों वाले जिले, तो पहले दो हुआ करते थे बीकानेर, चूरू, और अब इस क्रम में फलौदी भी ऐड हो जाएगा। तो तीन जिले हैं जो बिना नदियों वाले हैं, बीकानेर, चूरू और फलौदी। उम्मीद करती हूँ छोटे छोटे वीडियो आपको हेल्प कर रहे होंगे नए जिलों के भूगोल को याद करने में, समझने में, बट आप जो है इसको इस तरीके से थोड़ा थोड़ा याद कर सकते हैं। Thank you, bye bye.